सिनेमा की दुनिया में कुछ नाम ऐसे होते हैं जिन्हें सिर्फ एक नाम नहीं बल्कि एक भावना समझा जाता है और जब बात भारतिय सिनेमा की हो तो रजनी कात का नाम सबसे उपर आता है 12 दिसंबर 1950 को बैंगलूरू के एक साधारण परिवार में जन्मे रजनी कांत का असली नाम था शिवाजी राव गायकवाड आर्थिक तंगी के कारण उन्हें अपनी पढ़ाई छोड़नी पड़ी और बस कंड़क्टर की नौकरी करनी पड़ी लेकिन सपनों का पीछा करने का जजबा तब भी जिन्दा था रजनी कांत की किस्मत तब बदलनी शुरू हुई जब उन्होंने मदरास फिल्म इंस्टीट्यूट में दाखिला लिया वहाँ उनके अभिनय कौशल को पहचाना गया और मशहूर निर्देशक के बाला चंद्र ने उन्हें अपनी फिल्म अपूर्वर रागांगल में मौका दिया यहीं से रजनी कांत की फिल्मी सफर की शुरुआत हुई अपने अनोखे अंदाज, स्टाइल और डायलोग डिलीवरी के चलते रजनी कांत ने जल्द ही एक अलग पहचान बना ली 80 और 90 के दशक में उनकी फिल्में जैसे बाशा, मूथू और बिल्ला ने उन्हें साउट सिनेमा का सबसे बड़ा सितारा बना दिया लोग उनकी फिल्मों का बेसबरी से इंतजार करते थे रजनी कांत सिर्फ एक अभिनेता नहीं, बलकि एक सांस्कृतिक प्रतीक बन चुके थे उनके फैंस उन्हें भगवान की तरह पूझते हैं उनके स्टाइल, उनकी फिल्में और उनके समबाद सिनेमा प्रेमियों के दिल में खास जगह बना चुके हैं इस शांदार सफर में रजनी कांत को कई चुनोतियों का सामना भी करना पड़ा कुछ फिल्में असफल रही और स्वास्थ समस्याओं ने भी उन्हें परेशान किया लेकिन सच्चे नायक वही होते हैं जो हर मुश्किल से उभर कर सामने आते हैं सिवा जी, कबाली और रोबोट जैसी फिल्मों के साथ उन्होंने फिर से साबित किया कि वह वाकई एक सुपस्टार है रजनी कांत की सफलता का सबसे बड़ा राज्ज है उनकी सादगी इतनी शोहरत और सफलता के बावजूद वह हमेशा जमीन से जुड़े रहे वह कभी अपने फैंस को नहीं भूलते और हमेशा अपने जीवन के संघर्षों को याद करते हैं रजनी कांत की कहानी यह बताती है कि चाहे कितनी भी मुश्किले आएं अगर आपके पास सपना, मेहनत और लगन है तो आप किसी भी उचाई को छू सकते हैं एक बस कंड़क्टर से लेकर सिनेमा के भगवान तक का सफर यह है रजनी कांत की अद्वितिय सफलता की कहानी